प्रदेश के एनेचम करमचारी आज से दो दिवसी हड़ताल पर चले गए हैं जिसके चलते एनेचम करमचारीों ने आज रिवाडी के नागरिक अस्पिताल में गेट के सामने धरना प्रदर्शन शुरू कर दिया और सरकार के खिलाफ वादा खिलाफी का आरोप लगाते हुए जमकर नारेबाजी की एनेचम करमचारीों के हड़ताल पर चले जाने से रिवाडी के साथ प्रदेश में स्वास सेवाएं फिर से प्रभावित हो सकती है क्योंकि एनेचम के तहट स्वास्विभाग में विभिन पदों पर कारी करने करमचारीों के कारण पहले भी सेवाएं बादित हो चुकी है इस हड़ताल के चलते आज सुबे से ही सरकारी एंबुलेंस का भी पूरी तरह से चक्का जाम है हड़ताल पर बैठे एनेचम करमचारीों का कहना है कि वे काफी समय से अपनी मांगों को लेकर संगर्स रत हैं एक जनवरी 2018 को करमचारीों के सेवा नियम लागू कर दिये गए थे परन्तु उसमें कुछ कमिया रह गई थी जिनमें शंचोधन के लिए कई बार मिशन निदेशक से संग की मिटिंग भी हो चुकी है तदा मुख्यमंत्री वे स्वासमंत्री से भी कई बार पत्राचार किया जा चुका है लेकिन अभी तक सरकार के तरफ से कोई ठोस कदम नहीं उठाए गए है उन्होंने कहा कि वे लगबग पिछले 18-20 सालों से कारियरत है फिर भी 20 वर्षों से अरुबंद पर ही है उनकी मांग है कि उन्हें भी सेवा सुरक्षा परदान की जाए अन्यदा इस अर्टाल को अनिस्टित काल में भी बदला जा सकता है जिसकी जिम्मेदारी सरकार की होगी आपको बता दे कि अन्यचम करमचारियों ने अपने चरणबद अंदोलन के तहर्ट बीते दिन रोज चोरूप काले बिले लगा कर काम किया था तदा पिछले दिनों सरकार को जगाने के लिए विरोज चोरूप रग्ताम शीविर भी लगाया था रेवाडी से निविजवाइस के लिए सजे कोशिक के साथ आजे सागरत्री की रिपोर्ट पहले भी धरने पर दर्शन हुए सरकार ने ध्यान नहीं दिया आगे क्या रहन किया था परदान जी से लेकिन सरकार ने आस्वासन ही दिया है और अब हमारी पांस और चैकिए और यह निश्यत का लिन भी जा सकती है अगर स्वास्त मंतरी ने हमारी मांगयो को नहीं मालना तो यह हरटार आगे भी चल सकती है हमारी मांगय है जो हमारी के इस मेंन सोदनी नहीं किया गया पर आपके अर्टाल पर जाने से कही न दे स्वायें वो भी अब बंद रहेंगी तो आम जंता पे तो फरक पड़ेगा है, हमारी जो बहने स्टाफ नर्से इनम जो टिका करन करती है, जो डिलिवरिया करवाती है, उन्हों पे भी बहुत परवाओं पड़ेगा है। कहीना कि मरीजों के लिए परिशानी की बात है। क्या मांग करेंगे सरकार से? हम सरकार से ये मांग करना चाहते हैं कि हम तो जन सेवा करने के लिए तैयार हैं, लेकिन सरकार हमारी मांगों को आस्वासन देती है, लेकिन लागू नहीं करते हैं। नया साल आपके जीवन में सफलता, सोभागया और खुशिया लेकर आए। यह साल बीते हुए साल से भी जादा स्वर्द हो। बीते साल में आपकी जो कामना अधूरी रह गई वो इस वश्पूर्ण हो। शानती, खुशाली और विश्वास से भरे नहीं साल के लिए मेरी और से अरंत बंगर कामना है।